Hello student, welcome back to Humanities Adda247. I Anita Sharma, your history mentor. So student, हम आज के इस सेशन में करने वाले हैं मोस्ट इंटरेस्टिंग और इजीएस्ट चैप्टर जिसका नाम है an imperial city of Vijayanagar, right. तो ये विजयनगर चैप्टर वाकई में बहुत इंटरेस्टिंग है। तो आज हम इस पूरे चैप्टर का वन शॉट रिवीजन लेने वाले हैं जो कि आपको काम आएगा आपके बोर्ड एग्जाम में। तो जल्दी से क्विक रिवीजन लेंगे, तो जल्दी से फटाफट से आकर के तैयार हो जाइए इस सेशन को अटेंड करने के लिए, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो हमारे चैप्टर का नाम है, जैसा कि आपको दिख रहा है, an imperial city of Vijayanagar, right. तो imperial सिटी विजयनगर क्या था, इसकी कहानी जो है ये क्यों इतनी ज्यादा इंटरेस्टिंग हुई, तो आपने कभी शायद सुना होगा तेनाली रामा और कृष्णदेव राय की कहानियों को तो जरूर सुना होगा। जी हाँ, हम उसी कृष्णदेव राय की बात यहाँ पर हम समझेंगे, ठीक है, बिल्कुल सही, क्लियर, हाँ जी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं An Imperial Capital Vijayanagar. तो विजयनगर और द सिटी ऑफ विक्ट्री, तो इसको सिटी ऑफ विक्ट्री क्यों कहा जाता है? देखो बच्चे, यहां पर नाम क्या लिखा है, विजयनगर। विजय का मतलब क्या होता है? विक्ट्री। नगर का मतलब क्या होता है? सिटी। तो इसीलिए इसका नाम पड़ा है सिटी ऑफ विक्ट्री। तो देखिए विजयनगर और the city of victory was the home of the both city. तो देखो इसको विजयनगर इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये अपने आप में ना इतना ज्यादा ये फ्लरिश था। और खास करके अगर मैं बात करूं किसकी, कृष्णदेव राय की, तो उस टाइम में कृष्णदेव राय का जब इस पर शासन चल रहा था तो वो कितना ज्यादा फ्लरिश हुआ था, दूर दूर तक ख्याति इसकी फैल गई थी। एक बड़ा सा इन्होंने क्या किया था, अपना लैंड का एक्सपेंशन किया था। तो अगर हम बात करें विजयनगर की, was the home of the both city and empire. तो ये विजयनगर जो एम्पायर था बच्चे, ये एक सिटी भी थी और क्या था, अपने आप में एक बहुत बड़ा एम्पायर भी था, ठीक है। So it stretched from the river Krishna in the north. क्या कह रहे हैं, नॉर्थ में कृष्णा रिवर फ्लो करती थी। मैं फिर से बता रही हूँ, गलती मत कर देना कि मैडम तुंगभद्रा रिवर। सुनो मेरी बात, अभी ये क्या कह रहा है, नॉर्थ में कह रहा है, नॉर्थ में रिवर कौन सी है, Krishna river. In the north and extreme south of peninsula. तो ये कृष्णा, नॉर्थ में कृष्णा रिवर के पेनिनसुला से लेकर के, सॉरी कृष्णा रिवर से लेकर के और साउथ में पेनिनसुला तक ये पूरा का पूरा फैला हुआ था। पीपल, लोग क्या करते थे, रिमेंबर एज इट हम्पी। तो लोग इस विजयनगर को हम्पी के नाम से भी जानते हैं। अब ये हम्पी क्या है मैम, ये हम्पी क्या चीज है, हम्पी का तड़का इसमें कैसे लग गया? तो हम्पी बच्चे इस विजयनगर की कैपिटल थी और हम्पी नाम इसका इसलिए पड़ा क्योंकि यहाँ की जो एक लोकल गॉडेस थी जिसको लोग जो है वर्शिप किया करते थे, उनका नाम था पंपा देवी और उन्हीं पंपा देवी के नाम से इसका नाम पड़ जाता है हम्पी, ठीक है, हम्पी। तो a name derived from that the local mother goddess Pampa Devi. तो इसका नाम जो है पंपा देवी से डिराइव्ड होकर के इसका नाम हम्पी पड़ गया। अभी पंपा देवी कौन थी, माना जाता है कि शिव की वाइफ थी पार्वती, उनका नाम पंपा देवी था और उन्हीं के नाम से इसका नाम हम्पी पड़ गया। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट पर। तो नेक्स्ट पार्ट क्या कहलाता है, नेक्स्ट पार्ट कहलाता है कि मैम अब इसमें हम दो चीजों के बारे में जानेंगे।
किस किस के बारे में? द टू ब्रदर्स। अब इस विजयनगर एम्पायर को बनाने वाले कौन थे, इसके फाउंडर कौन थे? तो आपको पता ही होगा, हरिहर और बुक्का, ठीक है। तो दो ब्रदर थे ये जिन्होंने इस विजयनगर को स्टैब्लिश किया। तो brother, two brother named that is Harihar and Bukka founded the Vijayanagar empire. इन्होंने विजयनगर की स्थापना की, कब की बच्चे? 1336 में। तीन क्वेश्चन यहाँ से सॉल्व हो गए ना, ठीक है। तो एक तो हो गया कि विजयनगर का रियल जो एक मीनिंग है, वो लिटरल मीनिंग क्या है, city of victory. Second question हो गया इसकी फाउंडेशन, इसके फाउंडर कौन थे? तो टू ब्रदर्स थे जिनका नाम था हरिहर और बुक्का। इसकी स्टैब्लिशमेंट कब की गई? पहले तक किसने की गई, हरिहर और बुक्का, और अब आएगा कि कब हुई, तो 1336 में। The ruler of the Vijayanagar calm themselves. तो अच्छा, अब हमारे नॉर्थ अगर हम इंडिया की बात करें तो यहाँ पर जो पहले के रूलर होते थे वो जैसे बड़ी बड़ी टाइटल्स लेते थे, महाराजा धीरा, चक्रवर्ती सम्राट, विक्रमादित्य, बड़ी बड़ी टाइटल्स लेते थे, अपने आप को राजा कहते थे वो। अब इसके अपोजिट यहाँ पर जो साउथ के राजा थे, यानी कि स्पेशली मैं बात करूं कि विजयनगर के जो रूलर थे, एम्परर्स थे, वो अपने आप को राजा ना कहलवाकर वो अपने आप को रायास कहते थे। इसीलिए कृष्णदेव राय। अब वो जो राय वर्ड है ना, वो किसको डिनोट करता है? किंग को, राजा को, ठीक है। So Vijayanagar was famous for its market. अब विजयनगर किस लिए फेमस था बच्चे? वो अपनी मार्केट के लिए बहुत फेमस था। अब मार्केट में क्या क्या चीजें यहाँ पर उसका सेल परचेजिंग होती थी, तो वो होती थी डीलिंग इन स्पाइसेस, स्पाइसेस मसाले, textile and the precious stone. इन तीनों की वजह से विजयनगर की मार्केट बहुत ज़्यादा फेमस थी और दूर दूर से ट्रेडर्स आते थे यहाँ पर, इन चीज़ों की डीलिंग किया करते थे, किस किस की, स्पाइसेस की, टेक्सटाइल्स की और प्रेशियस मेटल्स की, ठीक है। The trade import the horses. दूसरा ये था, ये चीजें तो क्या होती थी, यहाँ पर इनका लेन लेन देन होता था। जो विजयनगर में इंपोर्ट होती थी जो चीजें, इंपोर्ट का मतलब जो चीजें बाहर से विजयनगर में लाई जाती थी, तो the trade import of the horses, horses Arabia and the Central Asia was control by the Arab and the Portuguese trader and also. तो यहाँ से अरब और पुर्तगाल के ट्रेडर जो होते थे उनका एक तरह से इंपोर्ट वाले सेक्शन पर कंट्रोल होता था। ऑल्सो द लोकल मर्चेंट, और उनके जो लोकल मर्चेंट होते थे, लोकल मर्चेंट का मतलब होता है विजयनगर के जो लोकल मर्चेंट्स थे, ठीक है, उसको क्या कहा जाता था, मर्चेंट्स, उनको कहा जाता था कुदरई चेतीस। क्या कहा जाता था बच्चे? कुदरई चेतीस। यहां से वन मार्कर का क्वेश्चन आएगा कि विजयनगर के लोकल मर्चेंट्स को क्या कहा जाता था, कुदरई चेतीस, ठीक है। Trade was often regarded the status symbol of the city. Trade ही किसी किसी सिटी की, किसी कंट्री की एक फेमस पहचान होती है, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट थिंग होती है कि इस कंट्री में क्या चीज हो रही है, किस लिए ये फेमस है, तो सारी चीजें हम यहाँ पर देखते हैं। तो the trade often regarded as the status symbol for the city, the revenue derived from the trade. अब राजा के पास, किंग के पास या रायत के पास में रेवेन्यू कैसे आता था, उनका सोर्स ऑफ अर्निंग क्या था, रेवेन्यू था।
फार्मर से रेवेन्यू लेना होता था या जो ट्रेडर्स आते जाते थे उनके ऊपर भी ट्रेड पर भी टैक्स लगाया जाता था, तो इन्हीं से उनकी अर्निंग होती थी, ठीक है। अब ये देखो पूरा का पूरा अभी मैं यहाँ पर आपको मैप के थ्रू बता देती हूँ कि विजयनगर जो है वो कहाँ कहाँ पर है, इसके आसपास के एरियाज को भी हम देख लेते हैं। तो ये है बच्चे आपका विजयनगर, ठीक है। ये पूरा का पूरा क्या है, विजयनगर। तो ये रहा आपका विजयनगर जो कि पूरे तमिलनाडु, केरला और ये सारा जो है थोड़ा सा पार्ट जो है वो कर्नाटका का भी है। तो ये क्या है, यहाँ पर मैसूर देख रहे हैं ना, ये मैसूर है। तो मैसूर में भी ये फैला हुआ था। फिर ये हैदराबाद है, फिर ये आ, गोलकुंडा है, ये वारांगल है, इधर दौलताबाद है, बहमनी है, बीजापुर है। तो इसके यहाँ पर इसके साथ में क्या कनेक्शन होगा, तो इसका कनेक्शन हम पढ़ेंगे कि जब वो हमारा तालीकोटा का बैटल हुआ था, किसका, कृष्णदेव राय के जो सक्सेसर बाद में आते हैं, आ, कौन से थे, रामा राय, उनका तालीकोटा का बैटल होता है किनके साथ में, बीजापुर, गोलकुंडा और अहमदनगर के सुल्तानों के साथ में उनका बैटल होता है, जिसका नाम था तालीकोटा। 1566 में, 15, 1565 में तालीकोटा का बैटल होता है, जिसको राक्षसी तंगड़ी युद्ध भी कहा जाता है, ठीक है। उसका जो था मतलब उन्होंने क्या किया, इनको हरा दिया रामा राय को, और फिर उसके बाद में विजयनगर एम्पायर इनके पास में आ गया और वो डिक्लाइन हो जाता है। ये राजपूत वाला एरिया है पूरा का पूरा, आप राजस्थान गुजरात वाला एरिया देख रहे हैं ना, ये पूरा राजस्थान का था। यहाँ पर तुगलक डायनेस्टी का रूल चल रहा था, ठीक है। मतलब ये बताया गया है कि विजयनगर एम्पायर जब था तो उसके आसपास में किस कौन कौन से वो चल रहे थे, शासक रूल कर रहे थे, रूलर रूल कर रहे थे, तो ये सारे उसके आसपास के क्षेत्र हैं, ठीक है, एरियाज है। अब हम चलते हैं आगे की तरफ। तो आगे क्या कहता है, Vijayanagar was ruled by the different different dynasty. मैंने याद होगा आपको एक ट्रिक बताई थी कि विजयनगर रूलर के एम्पर उसकी डायनेस्टीज की एक ट्रिक बताई थी जो कि बहुत ही शॉर्ट वेट में और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। और ये ट्रिक जो है वो इतनी ज़्यादा काम आती है कि आपके वन मार्क क्वेश्चन में भी या सीयूईटी में भी पूछ ली जाती है और बहुत बार पूछी भी जाती है, ठीक है। तो मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी जिसका नाम था यहाँ पर, जिसका नाम क्या था बच्चे, एस एस टी ए, ठीक है। तो जिसका नाम क्या बताया था, एस एस टी ए, ये रहा S S T A, that means Sangam, Tuluva, Tuluva और अराविदु। बस आपको क्या याद रखना है, S S T A, S S T, Anita ma'am, ये याद रख लेना, ठीक है, ओके। तो देखो डिफरेंट डिफरेंट डायनेस्टीज ने यहाँ पर रूल किया, तो Sangam dynasty, Saluva dynasty, Tuluva dynasty और फिर बाद में आती है अराविदु डायनेस्टी। कृष्णदेव राय कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, तो वो थी थर्ड नंबर की डायनेस्टी जिसका नाम था तुलुआ डायनेस्टी, ठीक है, Tuluva dynasty. Whose rule was characterized the expansion and consolidated of the Vijayanagar Empire. उनके राज्य में, उनके शासनकाल में ये विजयनगर इतना ज्यादा फ्लरिश होता है कि दूर दूर तक लोग जो है विजयनगर को जानने लगे थे, ठीक है।
नेक्स्ट करते हैं कि Krishnadeva Raya establish some fine temples and the and the Gopuram and sub urban township name the Nagalapuram. तो विजयनगर के जो रूलर थे जिनका नाम था कृष्णदेव राय, इन्होंने अपनी मदर के नाम से एक आ, क्या किया, एक पूरा पूरी सिटी बनवाई जिसका नाम था नगलापुरम। ठीक है, तो नगलापुरम में क्या होता है, पूरे मतलब वो जब सिटी का स्टैब्लिशमेंट करते हैं तो ये इन्हीं के नाम, मतलब ये इन्होंने ही बिल्ड करवाई थी, इस इन्होंने ही बनवाई थी इस, इस सिटी को। तो some of the fine temples, कुछ टेम्पल्स को भी कंस्ट्रक्ट करवाया और उनके गोपुरम कहते हैं, उनके गोपुरम कहते हैं उनके एंट्रेंस गेट को। तो एंट्रेंस गेट जितना ब्यूटीफुल होता था, तो मंदिर की ब्यूटी को आंक आंकने में एंट्रेंस जो गेट होता है उसकी बहुत बड़ी भूमिका होती है, इंपॉर्टेंस होती है। तो वो बाहर से जितना सुंदर होगा, विजिटर्स उसको देखेंगे तो उसके लिए अट्रैक्ट होंगे। क्लियर है बात? ठीक है, ओके। तो उनकी डेथ के बाद, उनकी डेथ होती है किसकी, कृष्णदेव राय की डेथ होती है 1529 में। His successor was trouble in the rebellions of Nayak और द मिलिट्री चीफ। उनकी डेथ के बाद, क्योंकि ये सबसे पावरफुल रूलर थे विजयनगर के, तो जैसे इनकी डेथ होती है जो इनके सक्सेसर आते हैं, तो इनके सक्सेसर इनके जितने स्ट्रांग नहीं थे, और इसी वीकनेस का फायदा उठाया उनके मिलिट्री कमांडर्स ने, जिनको कहा जाता है नायक, अमर नायक वगैरह। ठीक है, इनको चीफ, इनको नायक नायक भी कहते हैं और इनको मिलिट्री चीफ भी कहते हैं। उसके बाद की कहानी क्या होती है, Vijayanagar was such was characterized by a distinctive physical layout and the building style. तो विजयनगर जो है वो अपने फिजिकल लेआउट के लिए कि इतना ज़्यादा, मतलब इसका एरिया जो था कि पहाड़ों के बीच में ये पूरा का पूरा बसा हुआ था, प्रोटेक्टेड था ये चारों तरफ से, बड़ी बड़ी चट्टानों से ये घिरा हुआ था, और इसकी ब्यूटी इसकी इमारतों से देखने से बनती थी। Vijayanagar was located on the natural basin of the of the river Tungabhadra which flow. अब ये विजयनगर किस रिवर के पास लोकेटेड था? पहले क्या आया था कि नॉर्थ में कृष्णा रिवर फ्लो करती है, वहां से लेकर के और साउथ पेनिनसुला तक ये फैला हुआ था, वो तो उसका स्ट्रेच्ड एरिया था। अब क्या कर रहा है, ये कौन सी रिवर के पास लोकेटेड था, तो दोनों में कंफ्यूज मत होना। तो कौन सी रिवर के पास लोकेटेड था ये? तुंगभद्रा। ठीक है, flow in the north easterly direction. तो ये नॉर्थ से, मतलब कि आप ये लगा लो ये नॉर्थ है और ये आपका क्या है, ईस्ट। तो ये नॉर्थ से ईस्ट की तरफ क्या था, ये फ्लो करती थी इस तरीके से। तो क्या यहाँ पर लिखा हुआ है ना, नॉर्थ ईस्टर्ली डायरेक्शन में ये फ्लो करती थी। At this one of the most zone of the peninsula many arrangement of the store rain water the city. अब देखो साउथ में क्या होता है कि वाटर स्कार्सिटी बहुत होती है, आज भी होती है और पहले भी थी, पानी की कमी बहुत देखी जाती है। उस टाइम में क्या करते थे लोग, अपने घरों में टैंक बनवा लेते थे और टैंक में जो वाटर स्टोर करते थे, तो कभी ऐसा होता था कि पानी नहीं आता था तो उस सिचुएशन में स्टोर्ड वाटर को यूज कर लेते थे, चाहे वो डेली एक्टिविटीज में यूज करे, चाहे वो और किसी छोटे मोटे कामों में यूज करे। अब इनमें जो वाटर स्टोर किया जाता था तो वाटर का एक जो सप्लाई होती थी तो वो कौन सी रिवर से होती थी बच्चे?
तुंगभद्रा रिवर से। तुंगभद्रा रिवर से डैम्स वगैरह बनाए जाते थे और उस डैम्स में ही चैनल्स बनवाए जाते थे। उन चैनल के थ्रू पूरे विजयनगर एम्पायर में वाटर की सप्लाई की जाती थी, ठीक है। For example water from the Kamalapuram tank. यहाँ पर दो चीजें आपसे पूछी जाएगी कि विजयनगर का फेमस टैंक का नाम बताना है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? कमलापुरम टैंक, ठीक है। एंड द हीरिया कैनाल, और उस कैनाल का नाम है। अब ये जो रिवर थी आपकी कौन सी, विजय ये सॉरी कौन सी थी, तुंगभद्रा रिवर, ठीक है। ये जो तुंगभद्रा रिवर थी फ्लो करती थी ये, तो इसमें से क्या बनाए गए, कैनल्स बनाए गए, मतलब कि नहरों का निर्माण किया गया। उन नहरों के थ्रू, अब मान लीजिए इस रिवर से नहर बनवा ली, ठीक है, नहर बनवा ली, नहर के पानी से क्या होता था, उनको सप्लाई किया जाता था छोटे छोटे चैनल्स के थ्रू, ठीक है। इस तरीके से चैनल्स के थ्रू जो है वो छोटे छोटे एरियाज में उनको सप्लाई कर दिया जाता था, तो पानी पूरे विजयनगर एम्पायर में पहुंच जाता था। तो दो चीज पूछी जाएंगी, लार्जेस्ट और द फेमस टैंक का नाम होगा आपका आ, कमलापुरम टैंक, और हीरिया कैनाल जो थी, जो कि संगम डायनेस्टी के रूलर्स ने बनवाई थी, तो उसका नाम हो जाएगा आपका हीरिया कैनल्स, ठीक है। तो अब्दुल रज्जाक ये कौन थे बच्चे? एक विजिटर थे, एम्बेसडर थे। कहाँ के थे ये? पर्शिया के थे। ध्यान से सुनना, ये कहाँ के, वन मार्कर में क्वेश्चन आएगा कि अब्दुल रज्जाक जो है वो कहाँ के एम्बेसडर थे जिन्होंने विजयनगर को विजिट किया था, तो ये आ जाएगा आपका पर्शिया। पर्शिया उससे कंट्री से बिलोंग करते थे। So was greatly impressed by the fortification of the city. ये बहुत इंप्रेस होता है, बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है किससे, कि विजयनगर एम्पायर को सेवन लेन्स से घिराया हुआ है। कैसे? कि विजयनगर एम्पायर इस तरीके से था, ठीक है, मैं ऊपर बना देती हूँ। विजयनगर एम्पायर जो था वो जैसे बीच में था इस तरीके से, फिर उसको ए वन टू थ्री फोर, तो ऐसे सेवन लाइन से इसको, लाइन से इसको घिराया हुआ था। मतलब कि ये इतना ज़्यादा प्रोटेक्टेड था कि अगर मान लीजिए दुश्मन, अगर अटैकर्स यहाँ से अटैक करते तो पहले वन लाइन को क्रॉस करेगा, फिर दूसरी लाइन को, फिर तीसरी लाइन को, फिर इस तरीके से सेवन लेन्स को, सिक्स लेन्स को क्रॉस करके तब जा करके वो मेन रॉयल पैलेस पे पहुंच सकता था। आधी तो हालत उनकी वैसे ही खराब हो जानी है कि यार एक को क्रॉस किया हमने, दो को क्रॉस किया, तीसरी को क्रॉस किया, तो सेना का तो हिम्मत तो वैसे ही हार जानी है। इसलिए बहुत ही ज़्यादा प्रोटेक्टिव वे में उसको रखा गया था। इसीलिए ये जो अब्दुल रज़ाक है ये बहुत ज़्यादा इंप्रेस्ड होता है उनके फोर्टिफिकेशन से। Of the city mention the seven lanes of the forts, ठीक है, तो किले की चारों तरफ से सेवन लेन्स में उसको प्रोटेक्ट किया हुआ था। These encircled city as well as agriculture hinterland and the forest. अब इन लेन्स में क्या होता था, फर्स्ट लेन्स में जैसे क्या होता था, इसको ब्लैंक छोड़ा गया था, फिर उसके बाद जो है एग्रीकल्चर, सेकंड लेन में क्या होता था, ये जो पहला था ये पूरा का पूरा हिली एरियाज था, मतलब कि ये पहाड़ों से घिरा हुआ था। तो सेकंड लेन में जो है, सेकंड में क्या किया जाता था, एग्रीकल्चर की जाती थी कि अगर कोई अटैकर्स आएगा, अरे यहाँ तो कुछ भी नहीं है, यहाँ तो सिर्फ खेती खेत है, एग्रीकल्चर ही हो रहा है, तो वापस चलो यहाँ से, कुछ नहीं मिलेगा उनको। तो यहाँ पर ये सेकंड लेन थी। थर्ड लेन में क्या होता था, थर्ड लेन में फॉरेस्ट, फॉरेस्ट्री थी। फोर्थ लेन में क्या होता था, मार्केट होती थी। फिफ्थ लेन में क्या होता, इस तरीके से हर लेन में कुछ ना कुछ होता था। क्लियर है?
तो इसी से अब्दुल रजाक जो है वो बहुत इंप्रेस हुआ था। अब अगर हम बात करें नेक्स्ट की, तो द रुइंस ऑफ हम्पी। अब ये रुइंस क्या होते हैं? रुइंस होते हैं बच्चे एविडेंस, ठीक है, प्रूफ, प्रमाण जो होते हैं। अब ये इसके हम्पी के प्रमाण जो थे या हम्पी के एविडेंस जो थे were brought to the light up. तो ये कब प्रकाशित किए गए? ये किए गए बच्चे एटीन, 1800 में। किसने किए? बाय द कर्नल मैकेंजी, ठीक है, कर्नल कॉलिन मैकेंजी ने 1800 ईस्वी में हम्पी के बारे में बताया, जब उनको हम्पी के कुछ एविडेंस मिले कि कभी इस, आ, कभी किसी टाइम पर यहाँ पर हम्पी नाम की एक सिटी हुआ करती थी जो विजयनगर की कैपिटल मानी जाती थी, और उनके कुछ एविडेंस उनको मिलते हैं, कर्नल कॉलिन मैकेंजी को मिलते हैं, और इसी एविडेंस के बेस पर या इसी रुइंस के बेस पर उन्होंने कहा कि ये हम्पी है, ठीक है। तो the construction of the history of the city source like the memories priest of the Virupaksha. अब हमें हम्पी के बारे में और कुछ जानना है। देखो, जब हम्पी के बारे में बताया गया तो बहुत सारे स्कॉलर्स, हिस्टोरियंस या फिर आर्कियोलॉजिस्ट का एकदम से जो इंटरेस्ट था वो हम्पी की तरफ बढ़ गया था। क्यों? क्योंकि हम्पी सबसे ज़्यादा प्रोस्पेरियस सिटी मानी जाती थी उस टाइम में, राइट। और विजयनगर जो कि अपने आप में बहुत ही ज़्यादा फ्लरिश था और उसकी कैपिटल हम्पी थी, तो इसके अपने ही वो होंगे, अपने ही आ, कहते हैं ना कि अपने ही फेमस होगी अपने आप में ही। तो जब इनको 1800 में इसको वो किया गया, लाइट अप किया गया, लाइटन किया गया, तो पता चला कि यहाँ पर हम्पी होती थी पहले, बहुत टाइम पहले। तो मेमोरीज ऑफ द प्रिस्ट, अब इस हम्पी के बारे में और जानकारी लेनी थी तो वो कहाँ से ली गई? जो हम्पी के टेम्पल्स थे उनमें जो प्रिस्ट होते थे वहां से ले गई। अब बोलोगे कि मैडम उस टाइम के प्रिस्ट अभी तक जिंदा थे? नहीं बचे। अब जो पहले के प्रिस्ट थे, फिर उनकी जनरेशन जो चल रही थी उनको कुछ तो पता होगा। अब जैसे हमारी दादी हैं, दादी ने अपने बारे में कुछ बताया, ठीक है, हमारे मम्मी पापा को बताया होगा कि हमारे टाइम में ऐसा होता था, हमारे मम्मी पापा ने हमें बताया, फिर हम आगे बताएंगे, फिर वो आगे बताएंगे। तो इस तरह से जनरेशन टू जनरेशन प्रिस्ट भी तो होंगे ना। तो उन्होंने बताया कि पहले इस आ, हम्पी हुआ करती थी, उसमें यही एक्टिविटीज़ हुआ करती थी। तो काफ़ी कुछ हमें वहाँ से आ, जानने को मिला, ठीक है। तो विरूपाक्ष टेम्पल है वहाँ पर and the shrine of the Pampa Devi. तो विरूपाक्ष टेम्पल जो कि शिव को डिनोट करता है और उनकी एक श्राइन मतलब मूर्ति थी पंपा देवी की। उसके अलावा सेवरल इंस्क्रिप्शंस ऐसे थे, टेम्पल्स थे, अकाउंट्स थे, जिससे हमें हम्पी के बारे में बहुत कुछ पता चलता है। हम्पी पर कहीं ना कहीं बुक भी लिखी होगी, उसके बारे में लिखा हो गया, तो कहीं टेम्पल्स के ऊपर लिखा होगा, टेम्पल्स की दीवारों पर लिखा था कि क्या हम्पी थी, टेम्पल्स क्या थे, विरूपाक्ष टेम्पल क्या थे, पंपा देवी की श्राइन मिलती है, मूर्तियाँ मिलती है, पृष्ठ से जानकारी मिलती है। तो इस बहुत सारे रिसोर्सेज से हमें हम्पी के बारे में पता चला। Now literature written in Telugu, अब जो भी हमें वहां के रिटर्न टेक्स्ट मिले, ठीक है, हम्पी के बारे में या विजयनगर के बारे में जो भी कुछ लिखा था, तो वो किस में लिखे होते थे? तेलुगु में। जैसे हमारे यहाँ वेद पुराण होते थे वो किस में लिखे होते थे? संस्कृत में। ऐसे ही उनके जो टेक्स्ट बुक होती थी वो तेलुगु, कन्नड़, तमिल एंड संस्कृत में भी लिखी होती, played a very important role discovering of the Hampi. तो इनको जान करके हम्पी के बारे में हमें जो भी जानकारी मिली, इन्होंने अपना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। तो ये है विजयनगर एम्पायर, जो आज का कर्नाटक आप बोल सकते हो, ये विरूपाक्ष टेम्पल का अंदर का सीन है, ठीक है। हम्म नेक्स्ट बात करते हैं the royal centre of Hampi. अब ये रॉयल सेंटर ऑफ हम्पी क्या है, ये देखो बच्चे, ये है आपका कमलापुरम टैंक। कौन सा है? कमलापुरम टैंक। तो जब पानी की कमी हो जाती थी तो लोग यहाँ से भी, इस कमलापुरम टैंक से भी पानी को यूज करते थे। The royal centre was located of the, अब ये जो रॉयल सेंटर है, रॉयल सेंटर जो है मतलब राजा का पैलेस जो है, वो क्या होता था कि ये साउथ वेस्टर्न पार्ट में डायरेक्शन होती है ना, कार्डिनल डायरेक्शन क्या होती है कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ है, फिर आपका साउथ ईस्ट हो गया, इस तरीके जो कार्डिनल डायरेक्शन होती है। अब इसकी डायरेक्शन बताई गई है रॉयल सेंटर की साउथ वेस्टर्न पार्ट, ठीक है। Part of the settlement which were more than sixty temples, तो इसमें अकेले इस वाले पार्ट में सिक्सटी से भी ज्यादा टेम्पल्स बनाए गए थे। और आपको बताइए कि साउथ जो है वो अपने टेम्पल के नाम से ही जाना जाता है, क्योंकि वहां पर बहुत सारे सुंदर सुंदर से टेम्पल्स हैं, ठीक है। Thirty building complexes were identify the places, और ऐसी थर्टी बिल्डिंग है जो कि अपने आप में एक बहुत ही आ, उनकी ब्यूटी की वजह से या उनके आर्किटेक्चर स्टाइल की वजह से बहुत ज़्यादा फेमस है। The king palace was largest of the enclosure. King का जो पैलेस होता था, महल होता था, वो सबसे बड़ा होता था। हैड टू प्लेटफॉर्म, किंग के पैलेस के जो रॉयल पैलेस होता था उसके दो पार्ट बना दिए गए थे, ठीक है, दो भागों में बटा गया था। तो एक तो था ऑडियंस हॉल और दूसरा क्या था, महानवमी डिब्बा। एक क्या था आपका ऑडियंस हॉल था, दूसरा था महानवमी डिब्बा। ऑडियंस हॉल में क्या होता था कि जो रायज होते थे ना, वो अपने जो भी उनके इंपॉर्टेंट मिनिस्टर्स होते थे तो उनके साथ में मीटिंग का जो भी उनका प्लान होता था या जो आगे की स्ट्रेटजीज होती थी, एडमिनिस्ट्रेशन की जो भी स्ट्रेटजीज होगी, क्या क्या प्लान करना है, तो ये सारा डिस्कस किया करते थे इस ऑडियंस हॉल में। दूसरा अगर हम बात करें किसकी, महानवमी डिब्बा की, तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि महानवमी डिब्बा होता क्या है। जैसे हमारे यहाँ नॉर्थ में सेलिब्रेशन होता है ना किसका, नवरात्रि का, ऐसे ही महानवमी डिब्बा में नौ दिन का फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता था। दसवें दिन जैसे हम दशमी दशहरा जो है उसको सेलिब्रेट करते थे, तो ऐसे ही टेंथ डे को वो भी सेलिब्रेट किया करते थे। तो इसमें बताया गया कि located one of the highest point of the city. तो ये जो ऑडियंस हॉल और महानवमी डिब्बा होता था, ये पूरी सिटी से बड़ी, सबसे बड़ी ऊंचाई पर ये जो है लोकेटेड होता था। The Mahanavami Dibba is a massive platform rising the, अब महानवमी डिब्बा जिसकी हाइट थी ग्यारह हजार स्क्वायर फीट, ठीक है, अगर हम फिट में करें तो इसमें बताया जाएगा forty feet. Different ceremonies like worship image, तो इसमें काफी सारी सेरेमनीज जो हैं वो uh, वो करी जाती थी, सेलिब्रेट की जाती थी। फॉर एग्जाम्पल हो गया आपका जैसे कि पूजा पाठ होती थी, worship of the state horse होता था, एंड द सेक्रीफाइसेस बफेलो। अब ये जो इतने बड़े बड़े हवन यज्ञ करते थे, मानव डिब्बा में ही उसी प्लेटफॉर्म पर करते थे, पूजा पाठ होती थी, हवन यज्ञ होते थे, और उस हवन यज्ञ को करने के बाद में बलि दी जाती थी, सेक्रीफाइसेस किए जाते थे, मतलब बफेलोज को, भैंसों की बलि दी जाती थी, साथ में अदर अदर एनिमल्स की भी सेक्रीफाइसेस की जाती थी, were performed in the Vijayanagar. Some of the beautiful building in the royal centre are, तो कुछ बहुत ही सुंदर सी बिल्डिंग्स बनी हुई हैं, उनमें से कुछ के नाम यहाँ पर बताए गए हैं, जैसे lotus temple, Hazar Ram temple etcetera. Clear है? चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, सॉरी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। Temples of the Hampi. Temples building in the region had the long history. Temples की अपनी एक history होती है, जैसे किस राजा ने बनवाया, किस गॉड के ऊपर बनवाया, मतलब उसमें कौन से जो मेन गॉड है उनकी कौन सी आ, किस गॉड की मूर्ति वहाँ पर रखी गई है जिसको लोग वर्शिप करते हैं, कब बनाया गया। तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो हैं वो टेम्पल्स के साथ जुड़े होते हैं, उनकी अपनी एक लॉन्ग history है। फॉर एग्जाम्पल कि पल्लवास थे, चालुक्यस थे, होयसाल थे, चोलास थे, all the rulers encourage the temples building. अब इनका क्या पर्पस होता था, इनका क्या एक मकसद होता था कि लोग टेम्पल्स को क्यों बनवाते थे? तो बच्चे ये इसलिए बनवाते थे क्योंकि जो राजा जितना सुंदर टेम्पल बनवाएगा, जितना उसमें एफर्ट डालेगा, उसको डेकोरेट कराएगा, जितना बड़ा बनवाएगा, बहुत ही सबसे ज़्यादा सुंदर बनाएगा, तो उसकी फेमसिटी, उसकी पॉपुलैरिटी जो है वो दूर दूर तक फैल जाएगी। लोग दूर दूर तक उसको जाने लगे थे कि एक राजा था, राज राज प्रथम था, उसने ये वाला टेम्पल बनवाया, कृष्णदेव राय थे, उसने ये वाला टेम्पल बनाया, चोला रूलर थे, उन्होंने ये वाला टेम्पल बनाया। तो उस राजा की दूर दूर तक जो है वो पॉपुलैरिटी बन जाती थी, ठीक है। और आज भी बहुत सारे साउथ में ऐसे टेम्पल हैं जो पहले के राजाओं ने बनवाई थी और आज तक भी उनको याद किया जाता है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, temples were developed as the religious. तो टेम्पल ना सिर्फ रिलीजियस एक्टिविटी उसमें होती थी बल्कि social, culture, economic and the learning centre भी होते थे। कई बार ऐसा होता था मंदिर मंदिरों में ही बच्चों को पढ़ा दिया जाता था, शिक्षा दीक्षा जो भी देते थे वो मंदिरों में ही होती थी। इकोनॉमिकली भी वो बहुत ज़्यादा अच्छे माने जाते थे, तो इससे इनकम होती थी, लोग चढ़ावा चढ़ाते थे उस पर, ठीक है। तो ये उनकी अपनी एक इनकम भी हो जाती थी। Shrines of the Virupaksha and the Pampa Devi were very significant sacred centre. Pampa Devi, Virupaksha temple तो वहाँ के फेमस जो है वो थे, माने जाते हैं। तो Vijayanagar kings claimed the rule on the behalf of the god Virupaksha. ऐसा माना जाता है कि विजयनगर को बनवाने में विरूपाक्ष सॉरी विजयनगर किंग ये मानते थे, उन्होंने क्लेम किया the rule of the behalf, जो हम इस विजयनगर को रूल कर रहे हैं ना वो गॉड की मर्जी से, कि गॉड ने कहा कि यहाँ पर एक विजयनगर नाम का एक आप आ, जो है वो राज्य बनवाइए, उस पर रूल कीजिए और उसमें एक विरूपाक्ष टेम्पल जो है वो बनवाया जाए, जो कि डिनोट करता है किसको, भगवान शिव को। They also indicated their close links by the using the Hindu सुरा सुरांतना, ठीक है, Hindu Surantana Sanskrit traditions at the Arabic Arabic term that is sultan. तो इस सुरांतना को कहा जाता है, अरेबिक वर्ड में सुल्तान कहा जाता है, इसका मतलब होता है हिंदू सुल्तान, ठीक है। In term of the temple architecture, अगर हम टेम्पल्स के आर्किटेक्चर्स की बात करें तो टेम्पल्स के आर्किटेक्चर ऐसे नहीं होते कि सारे सेम सेम होते थे, अलग अलग स्टाइल्स के होते थे, डिजाइन के होते थे। So Rayas Gopuram and the royal gateway are the mandap. अब मैंने क्या बताया आपको कि मंदिर के फोर पार्ट्स होते थे मेनली, जिनको काउंट किया जाता है और जिस पर मैक्सिमम जो है वो क्वेश्चंस पूछे पूछे जाते हैं। अब मैंने आपको क्या बताया था, मैंने बताया था कि टेम्पल्स जो होते हैं, इस तरह का टेम्पल होता था, ठीक है। टेम्पल्स में यहाँ पर हम बताएंगे कि सबसे पहले एंट्रेंस गेट होता था, उस एंट्रेंस गेट को क्या बोलेंगे हम, गोपुरम, ठीक है। उस एंट्रेंस गेट को क्या बोलेंगे हम, गोपुरम। जब हम टेम्पल में एंट्री करते हैं तो सबसे पहले एंट्रेंस गेट आता है, ठीक है। तो ये हो गया नंबर वन। इसको क्रॉस करने के बाद, जब एंट्रेंस गेट को क्रॉस करने के बाद यहाँ पर एक बड़ा सा हॉल आता है। बड़े से हॉल को क्या कहते हैं, मंडप। क्या कहते हैं बच्चे, मंडप, ठीक है। बड़े से हॉल को क्या कहते हैं, मंडप, जिसमें बहुत सारी एक्टिविटी होती हैं, मैरिजेज होती हैं और बहुत सारी जैसे नाच गाने होते रहते हैं, डांस परफॉर्मिंग होती है, सिंगिंग होती है, भजन कीर्तन होते हैं, विजिटर्स वहाँ पर थोड़ा रेस्ट करते हैं, भगवान का ध्यान लगाते हैं। तो ये जो बड़े से हॉल में जिसको मंडप कहा जाता है, लोग काफ़ी एक्टिविटी किया करते थे। अब उसके बाद इस मंडप को क्रॉस करने के बाद फिर हम क्या करते हैं, मेन डिटीज की तरफ आते हैं। मेन एक रूम की तरफ आते हैं, एक छोटा सा रूम होता है जिसको कहा जाता है गर्भगृह। वहां पर मेन जो हमारी डिटीज होती हैं, भगवान की मूर्ति होती है, उनको वर्शिप किया जाता है। तो इस थर्ड वाले छोटे से रूम को जहां पर मेन डिटीज रखी जाती है, इसको कहा जाता है गर्भगृह। इसको क्या कहा जाता है, गर्भगृह, ठीक है, गर्भगृह कहा जाता है। तो बच्चे इसको गर्भगृह इसलिए कहा जाता है क्योंकि आप इससे थोड़ा सा अंदाजा लगा लेना, जैसे हम माता वैष्णो के यहाँ टेम्पल में जाते हैं तो जहाँ पर माता की मूर्तियाँ रखी होती हैं, तीन मूर्तियाँ रखी है ना, उसको क्या कहते हैं, गर्भगृह कहते हैं ना। तो वही गर्भगृह यहाँ पर भी अप्लाई होता है। और फिर इस गर्भगृह के ठीक ऊपर, मैंने क्या कहा, इस गर्भगृह के ठीक ऊपर में ये क्या होता है, यहाँ पर इस गर्भगृह के ठीक ऊपर यहाँ पर एक ना आ, सबसे ऊपर एक चोटी होती है, उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है शिखर। उसको क्या कहा जाता है बच्चे, इस वाले सबसे ऊपरी पार्ट को क्या कहा जाता है, शिखर, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है, शिखर कहा जाता है। तो चारों आपको पॉइंट समझ में आ गए। सबसे पहले वाले को गोपुरम कहा जाता है, सेकंड वाले को मंडप कहा जाता है, थर्ड वाले को गर्भगृह कहा जाता है, फोर्थ वाले को शिखर कहा जाता है, ठीक है। हम्म, चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ।
Hampi as a site of the national importance. तो ये कौन थे बच्चे? ये हैं जॉन एम एम फ्रिंड्स और ये है जॉर्ज निकेल, ठीक है, जॉर्ज निकेल। इनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है? देखो 1976 की बात होती है कि Hampi was recognise as the, अब बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं कि मैडम नेशनल और वर्ल्ड हेरिटेज ये दोनों सेम ही तो है। नहीं, नेशनल होता है जो अपने देश की धरोहर होती है, उसको अपने देश में सबसे अच्छा वाला डिक्लेयर कर दिया जाता है। और एक वर्ल्ड हेरिटेज मतलब कि हमारे पूरा जो एक दुनिया के अंदर नाम है वो रजिस्टर्ड हो जाता है। तो 1976 में क्या होता है, Hampi was recognise as the site of the national importance. तो नेशनल इंपॉर्टेंस कब दी गई इस हम्पी को? ये आएगा आपका 1976 में। Near the 20 years dozen of scholar all over the world work the construction of the history of the Vijayanagar. मतलब कि 20 सालों तक अलग अलग हिस्टोरियंस इस पर रिसर्च करते रहे हम्पी पर, बहुत छानबीन करी उन्होंने, ठीक है। और ऐसा नहीं कि इंडियन स्कॉलर्स ही करते थे या इंडियन history history हिस्टोरियंस ही करते थे, दुनिया के अलग अलग भागों से हम्पी को, हम्पी के बारे में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं कि हम्पी के बारे में हमें और जानना है। 20 सालों तक इस पर जो है वो रिसर्च चलती रही। और एटलीस्ट क्या होता है, एटलीस्ट 19 किसमें होता है कि 1986 में, क्या बता रही हूँ मैं, 1986 में क्या होता है, उसको वर्ल्ड हेरिटेज में काउंट कर दिया जाता है। किसमें बच्चे? वर्ल्ड हेरिटेज, ठीक है, वर्ल्ड हेरिटेज में उसको शामिल कर लिया जाता है। In the 1980 detailed survey using the variety of the recording techniques was done by the archaeological. तो आर्कियोलॉजिस्ट जो होते हैं वो एविडेंस निकालने का काम करते हैं। तो बहुत सारे रिसर्च करने के बाद, बहुत सारा काम करने के बाद, ये जो आर्कियोलॉजिस्ट है इन्होंने काफी कुछ जो है वो एविडेंस जुटा लिए थे। Survey of India which led recovery the traces of road, paths, bazaar etcetera. तो उन्होंने आर्कियोलॉजिस्ट ने विजयनगर के रोड्स पर, ठीक है, विजयनगर के रोड्स पर, विजयनगर के रास्तों पर, विजयनगर के बाजार पर काफी रिसर्च किया। जॉन एम फ्रिंड्स इनको कहते हैं, ठीक है, ये है जॉन एम फ्रिंड्स और George Nickel and the M S Nagarajan Rao worked for years and give the important observation of the site. इनकी देख रेख में इस इंपॉर्टेंट साइट का जो है वो इसके ऊपर रिसर्च चलती है और इनकी देख रेख में ही इनमें काफी कुछ इंफॉर्मेशन ये जुटा पाते हैं। नेक्स्ट कहते हैं continue the researchers about the Vijayanagar. तो Vijay buildings that survive convey the idea about the material and the techniques. अब क्या बताया गया है, बिल्डिंग दैट सर्वे कन्वे। जब बिल्डिंग्स का सर्वे किया गया कि हम देखते हैं उसमें किस तरह के मटेरियल्स को यूज किया गया था, कौन किस तरह की ईंटें थी, जैसे हड़प्पन सिविलाइजेशन में बहुत ही एक अलग तरह की ब्रिक्स को यूज किया गया था, राइट। तो इसमें भी ये देखा गया कि ये इतना पुराना है तो हो सकता है इसमें आज के टाइम से कुछ अलग हमें मिल जाए।
तो रिसर्च किया गया कि building that survey the convey idea about the material and the techniques that builder और the patron and the culture context of the Vijayanagar empire. Thus we can understand by the combining information. इस तरह से हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो मिली उनको कंबाइन करके कंक्लूजन निकलता है फ्रॉम द लिटरेचर। कहाँ कहाँ से हमें इंफॉर्मेशन मिली? लिटरेचर से, उनकी जो टेक्स्ट बुक होती है उनसे, ठीक है, इंस्क्रिप्शन से जो मंदिरों की दीवारों पर बड़ी बड़ी शिलालेखाओं पर लिखा हुआ था, एंड द पॉपुलर ट्रेडिशन, और वहाँ के जो ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग जो भी एक्टिविटीज़ होती है तो हमें उनके बारे में पता चलता है। जैसे हमारे यहाँ अभी होली आएगी तो बोलेंगे होली क्यों मनाई जाती है, तो उसके पीछे का इतिहास हमें पता होगा। तो सेम ऐसे ही महानवमी डिब्बा में क्या क्या होता था तो लोगों को पता होगा ना उधर, ठीक है, हम्पी में क्या क्या चीज़ें होती थी, बाजार में क्या क्या चीज़ें मिलती थी, तो कुछ ना कुछ उससे रिलेटेड एक्टिविटी होंगी होती ना, तो उसका पास्ट भी वो लोग जानते होंगे, उसकी स्टोरी भी वो लोग जानते होंगे। तो इसी तरीके से हमें वहाँ से इंफॉर्मेशन मिलती है। But the investigation architecture the feature do not tell us about the places where the ordinary people life. लेकिन बच्चे हमें ये तो पता चला कि किंग uh, पैलेस ऐसा था, रॉयल पैलेस ऐसा था ये, लेकिन हमें वहाँ के ऑर्डिनरी पीपल के बिल्डिंग्स का या उनके घरों का स्ट्रक्चर के बारे में बहुत कुछ पता नहीं चला, ठीक है। What kind of wages did the mason, ठीक है, व्हाट काइंड ऑफ वेजेस मतलब जो मेजन होता था, मेजन कौन होता है जो बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करता है, वो किस तरह के टूल्स यूज किया करता था, इसके बारे में हमें कुछ नहीं पता। तो आज के मेजन्स क्या यूज करते हैं और पहले के मेजन्स क्या यूज करते थे, तो वो मिस्ट्री बनी हुई है, तो वहां पर ज्यादा हमें एविडेंस नहीं मिले। स्टोन कटर्स, वो स्टोन को कैसे कट करते थे, थे कि इतने बड़े बड़े जो उन्होंने एक पूरे के पूरे रॉक को काट करके टेम्पल्स बनवाए हैं, वो कैसे बनाए होंगे, कुछ ना कुछ तो टेक्निक्स उन्होंने यूज की होगी ना, तो वो भी नहीं पता चला है, ठीक है। How was the building material transported, कि किस तरह से जो भी बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करने में जो भी मटेरियल ट्रांसपोर्ट होता था, कहाँ से लाया जाता था और उसमें क्या क्या चीज़ें यूज होती थी, क्या उसमें ले जाया जाता था, तो कहाँ से लाना होता था, कहाँ ले जाना होता था, तो ये कैसे पॉसिबल हुआ, ये भी मिस्ट्री बनी हुई है, नहीं पता। सो मैनी अदर क्वेश्चंस, ऐसे काफी सारे क्वेश्चंस हैं। Continuing the research using the sources that available architecture examples might provide, ठीक है। तो अगर हमें इससे रिलेटेड हमें एग्जाम्पल्स मिलते तो हो सकता है history और ज़्यादा थोड़ी सी इसके बारे में हम और जानकारी लेकर के और बता पाते हमारे हिस्टोरियंस, ठीक है, ठीक है। तो ये था थोड़ा सा ओवरव्यू, क्विक रिवीजन, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे यहाँ पर बोलेंगे कि मैडम तालीकोटा का बैटल से भी क्वेश्चंस आते होंगे, बिल्कुल आते हैं बच्चे, तालीकोटा का बैटल से क्वेश्चन जो आते हैं। तो अभी मैंने क्या बताया आपको, अभी मैंने बताया था कि तालीकोटा का बैटल जो है वो कब हुआ था बच्चे। तालीकोटा का बैटल मैं यहाँ पर बता देती हूँ थोड़ा शॉर्ट में कि तालीकोटा का बैटल, जिसको कि तालीकोटा बैटल ऑफ तालीकोटा, ठीक है, बैटल ऑफ तालीकोटा किस किस के बीच में हुआ था, तो बच्चे ये हुआ था रामा राय, रामा राय वर्सेस, ठीक है, डेक्कन सुल्तान, डेक्कन के सुल्तानों के बीच में, ठीक है, सुल्तान। अब ये डेक्कन के सुल्तान कौन-कौन थे और कब हुआ था? तो ये हुआ था 1565 में। कब हुआ था? 1565 में, ठीक है। तो डेक्कन के सुल्तान बीजापुर, ठीक है, बीजापुर, गोलकुंडा, बीजापुर, गोलकुंडा एंड अहमदनगर, ठीक है, ये तीन सुल्तान थे। और दूसरी तरफ कौन था? रामा राय। जीत किसकी होती है? इन तीन सुल्तानों की होती है। क्या रीजन था? तो बच्चे एक आपने सुना होगा रायचूर दोआब, है ना। रायचूर दोआब क्या था? तो रायचूर दोआब था जो तुंगभद्रा रिवर के आसपास का जो क्षेत्र था, ठीक है, तुंगभद्रा और कृष्णा रिवर के जो आसपास का, मतलब उसके जो बीच का एरिया था, उसको रायचूर का दोआब बोलते हैं। अब ये क्योंकि बहुत ज़्यादा रिवर की वजह से बहुत ज़्यादा फर्टाइल था और ये अगर किसी राजा के अंडर में आ जाता था तो वहाँ पर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बहुत अच्छा होता था। रामा राय ने क्या किया कि मैं क्या करता हूँ कि इस रायचूर दोआब को अपने अंडर में करने के लिए सबसे पहले मुझे इन तीनों से उलझना पड़ेगा, ठीक है, तीनों से। अब इन तीनों की नज़र भी इस पर रायचूर दोआब थी, जबकि कृष्णदेव राय के टाइम पे ये कैप्चर हो चुका था, मतलब कृष्णदेव राय ने इस पर विजय प्राप्त कर ली थी और कृष्णदेव राय के पास में था, उसके अंडर में था। अब इन्होंने क्या किया, बीजापुर, गोलकुंडा और अहमदनगर के सुल्तानों ने क्या किया, जो उसके बाद के सक्सेसर आते हैं तो वापस ये उनके पास चला जाता है। तो इसको वापस हथियाने के लिए बीजापुर, गोलकुंडा और अहमदनगर के जो सुल्तान थे उन तीनों के आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर दी जाती है, एक कॉन्स्पिरेंसी जो है वो क्रिएट कर दी जाती है बाय द रामा राय। रामा राय उन तीनों को जो है, मतलब एक गलत फहमी तीनों के अंदर जो है वो बीच में क्रिएट कर देता है। बाद में तीनों को जल्दी पता चल जाता है कि रामा राय उनके साथ पे कुछ षड्यंत्र जो है वो रच रहा है, कॉन्फ्रेंसी कर रहा है। तो वो क्या करते हैं, चैलेंज देते हैं रामा राय को, और रामा राय को एक बैटल के लिए उनको बोलते हैं, चैलेंज देते हैं। उस बैटल का नाम था तालीकोटा और इसी को राक्षसी तंगड़ी युद्ध भी कहा जाता है, ठीक है। तो फिर उसमें रामा राय की हार होती है और ये बीजापुर, गोलकुंडा और अहमदनगर के सुल्तान जो है वो जीत जाते हैं। तो ये क्या था बच्चे, ये तालीकोटा का बैटल था, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, थोड़ी सी बातें कर लेते हैं काम की, और वो काम की बातें क्या होगी, अब जैसे ही आपका बोर्ड एग्जाम खत्म हो जाएगा तो वैसे ही आपको सीयूटी पर भी फिर एग्जाम देने होंगे, तो सीयूटी पर आपकी प्रिपरेशन होनी होगी। तो उसके बाद क्या करोगे कि एकदम से आपके ऊपर प्रेशर आएगा किसका, सीयूईटी का, ठीक है। तो सीयूईटी के प्रेशर को कम करने के लिए बच्चे यहाँ पर अड्डा 24/7 की तरफ से अभी जो फ्रेश बैच आया है वो है आपका टॉपर्स बैच। तो यहाँ पर CUET plus twelfth board exam दोनों को एक साथ टारगेट किया जा रहा है। मैंने सही कहा, सीयूईटी प्लस बोर्ड एग्जाम का जो भी आपका सिलेबस है इस टॉपर बैच में आपके एग्जाम से पहले पहले कवर करवा दिया जाएगा। तो फटाफट से जल्दी से एनरोल करो कि अब अभी भी आपको लगता है कि हमने कुछ नहीं पढ़ा तो बस आपके पास में ये ला ये लास्ट हथियार है, ठीक है। तो आप फटाफट से इसमें अपने आप को एनरोल करो और एक अच्छी नॉलेज लेकर जाओ। इस पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा जब आप कूपन कोड यूज़ करेंगे वाई फोर एट नाइन, ठीक है। तो जितनी जल्दी आप लोग इसमें एनरोल करोगे अपने आप को, उतनी जल्दी तैयारी अच्छी करोगे और थोड़ा सा रिवीजन का टाइम भी मिल जाएगा। ये हमारा सीयूईटी का। इसके अलावा अगर आप मॉक टेस्ट से तैयारी करना चाहते हैं, अगर आप सैंपल पेपर से तैयारी करना चाहते हैं, अगर आप ई बुक से तैयारी करना चाहते हैं, उसके लिए भी अड्डा 247 पर ये सारी चीज़ें जो है अवेलेबल हैं और इस पर भी मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सकता है जब आप कोड यूज़ करेंगे वाई फोर एट नाइन। और इसके बाद जो भी चैनल पर नए बच्चे हैं, ठीक है, अभी देखो बोर्ड एग्जाम आ रहे हैं तो तैयारी सबको करनी है, तो तैयारी अड्डा 24/7 पर हर सब्जेक्ट की तैयारी बहुत अच्छे से करवाई जाती है। तो अभी के अभी चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करो, क्योंकि तब तक जब जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तब तक आपके पास कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगी। जैसे आप सब्सक्राइब कर लेते हो, बेल आइकन का प्रेस बटन जो है वो प्रेस करना है और फिर क्या करना है, नोटिफिकेशन जब जब हमारी लाइव क्लासेस होंगी या कोई भी रिकॉर्डिंग होगी, कुछ भी नोटिफिकेशन होगा तो वो आपके पास आ जाएगा, ठीक है। और क्या करना है, कमेंट करना है, बताना है कि आपकी क्या क्वेरीज हैं, क्या प्रॉब्लम है, किस तरह के सेशंस आपको चाहिए, तो वो सारी चीज़ें आप कमेंट सेक्शन में लिखकर हमें बता सकते हैं, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर करना है और क्या करना है, लाइक करना है, ठीक है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में, till then take care, bye bye. और हाँ, एनसीईआरटी को फॉलो जरूर करते रहिएगा, ठीक है, बाय।